नमश्गार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों मुझे पता है कि आप अपने जिवनकाल में बहुत ही दुखी हो मुश्वत चे बाहर निकल नहीं पा रहे हो दोस्वों आपको बता दें कि आप अगर एक बार मुश्वत में चले जाए तो दोस्वो आपको उम्मित की नई किरन नहीं देखती जिनसे आप उपने जूनकाल को दो बारा शमाल सकें जे दोसों अंदर शे आपको अभी भी बहुत ही घुटन शी महसुश हो रही है कि कब हमारी यह परिशानी खत्म हो जाएंगी कब हमें इस दुखों से चुटकरा मिलेगा तो दो दोसों आज की इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत्त तक जरूर देखेगा जे दोसों अगर आपकी जीवन में शारी परिशानिय का उपाई बताने वाले हैं आखिर कौन सा वज़ा है जो कि यह दुख आपका खत्म नहीं हो रहा है जे दोसों दोसों कुल बाहरा राशियों में शी आप एक एक एशी राशी है जिनको सबसे ज्यादा दुख जहलने पड़ रहे हैं दोसों पिछले तिन सालों में आपका जीवन बिल्कुल ही शुन शाह हो गया है दोसों आप कभी भी अपने जुनकाल में अच्छी तरशे चैन की नेंद नहीं ले पाए हैं जे दोसों आपको हमेशा यह चिंता होती रहती है कि कभ हम इन परिशानों से मुक्ति पाएंगे कभ हमारी दुख के दिन खत्म होंगे जे दोसों तो दोसों आज के इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मिशना करें और शुरूश लेकर अंध तक जरूर दिखेगा दोसों इस वीडियो में हम आपकी जुनकाल की शारी दुखों की शारी परिशानों की और शारी तकलिफ की जो कि आपकी जुनकाल में लगतार कई वर्षों से चलते आ रहे हैं दोसों शवी का शमाधान बताने वाले हैं किसी आप इंसे उभर शकते हैं कौंसे आपको उपाय करARS ताकि आप इंसे उभर जाए शार दोसों को कौंसे अब विशेज बातों के ध्यान रखना चाहिए ताकि आप दोबारा इस मुशावप बनना पड़े इसलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को अंत तक देखना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रुरी है उशे पहले दोस्तों सर पर्थम जो भी शंकट मोचन के सच्चे भक्त हैं दोस्तों कमेंट बॉक्ष में सच्चे मन से जय हनुमान जरुर लिखेगा महावली हनुमान जी का अश्रवाद आप शेभी को प्रैप्त होगा शंकट शे हनुमान जी आपको दूर रखेंगे जया दोस्तों तो आई दोस्तों बात करते हैं उशे पहले दोस्तों अगर आप अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कियें तो आई दोस्तों वीडियो को प्रारम करते हैं दोस्तों आप लोग ने अपने जीवनकाल में पिछले शमिंत्राल में हर मोशम को देखा है आपने हर मोशम को जहला भी है यहाँ पर हम आपको मोशम यानि शमय की बात कर रहे है दोस्तों मोशम का मतलब शमय है दोस्तों आपको बता दें कि आपने हर तरह की emotion को देखा है हर शमय में हर परकार की पिस्ति और situation को जहला भी है अपने जियोन में अच्छा भी देखा है तो आपने अपने जियोन में बुरा भी जरूर देखा है दोस्तों आपने अपने जोन में खुश्या जहां देखी है वहीं अपने जोन में गम भी आपने देखा है दोस्तों पिछले शमेंटराल में आपने उम्मीद भी रखी है आपने अपने उम्मिद लगाई बेठे हैं कि आने वाला हमारा कल बहुत ये अच्छा होने वाले हैं आपने सोचा है कि आने वाले शुम में हमारी किशमत जरूर बदलेगी और आप अपने मन में ये सोचते रहते हैं दोस्तों आपको बता दें कि आपने पिछले शुमे द्राल में यह भी सोचे हैं कि आने वाले शुमे में हमें पहतरी परिणाम जरूर देखने को मिलेंगे शाती आपको बता दें कि दुख में दर्द में चाहे आप कितनी भी तकलीफ में क्यों ना हो आपके चेहरे पर मुश्कुराट हमेशा बनी रहती है दोस्तों आप अपने दुखों को किशी के शात व्यक्त नहीं करते हैं या पिर कर भी नहीं पाते हैं दोस्तों आपको बता दें कि आपके मन में बहुत कुछ करने की एक्षाएं होती है कुछ करने की कुछ बनने की अनेक एक्षाएं अनेक तमयना ही रहती है आपके मन में कुछ ऐसे भी तमयना ही होती है कि आप अपने जियों में जो आपके मनपशंद चीज़ हैं आप उन्हें प्राप्त कर सकें आप उन्हें मनपशंद की चीज़ों को मनपशंद के कालियों को करें और जिस लेवल पर जाना चाहते हैं उसे प्राप्त करें लेकिन दोस्तों आप शमय की मार और घर की महत्पों जिम्यतारियों को देखते हुए पीछे अर जाते हैं या पिर कहीं पर आपको शमय की शी मार पड़ती है कि आप अपने अर्मानों को अपने अंदर ही दबा लेते हैं शादे दूसरों आपको बता दें कि आप जानते हैं आप जिस इस्तिति पर है जिस भी लेबल पर है जो भी कारी को अपने अचिप किया है वो आपकी मंजिल नहीं है आप बने जोन में अभी भी शंतुश नहीं है आपके बड़े शपने हैं आप बड़े उंचायों पर जाना ऐसी आप कोशिश भी हमेशा कर रहे हैं। आप बड़े लोगों को देखकर अपने शपनों को देखकर अपने मन में हमेशा रिक शह बनाते रहते हैं। कि हमें अपनी मंजिर एक नाई दिन झरूर मिलेगी। और आप जहां हैं वहाँ पर आप खुश नहीं है। लेकिन दोस्तों यहाँ बात भी बिल्कुर शाते हैं कि आप लोगों ने कोशिश करने में कोई कसर ने छोड़ी आप से जितना हुश्चका आप जितना प्रयाश कर सकते थे आपने पूरा प्रयाश किया पूरे हिर्दे से दिल के गहरायों से अपने शबलता पाने के लिए और उनको प्राप्त करने की जो ललक है जो तमना है वो आपके अंदर अभी भी है इसके साथ ही दोस्तों में आपको बता दें कि आप जिनके लिए महतुन कारी को छोड़कर उनके शाहता करते हैं दिलो जान से उनकी हेल्प करते हैं आखिर वो ही आपको धोगा दे देते है और जब आपको उनकी जरत पड़ती है तो दोस्तों में पीट पीछे करके आगे चल देते हैं इसके साथ हम आपको बता दी कि आपकी जोन में कुछ यसे भी गटनाई गटित हुई है जो आपको सोचने पर मजबूत कर देती है और बहुत ही ज़्यादा दर्दना गटनाई भी गटी है यहां तक कि कभी-कभी आप अपने पूरु श्वमे को याद करके बहुत ही ज़्यादा दुखी हो जाते हैं कभी आप अकेले में बेढ़ते हैं तो यह सोचते हैं आपके जोनमी जो आप परना चाहते थे जहांपर आप पहुंचना चाहते थे वहां पर अभी पूरी कोसिज भी कर रहे हैं आप अपनी मंजिल को क्या हूआ कौन सी वज़ह कारन को शबलता अभी तक नहीं बेर गार रही है कि यह बहुत शी वज़ह लें कुछ मुह के कारण हैं जिनकी वज़से आपने लग्च तक अपनी मनजिल तक नहीं। पहला कारण है दोखा दोस्तों आप अपने जियुन में जिन के उपर विश्वास करते हैं उनके शाहता कर उन्हे आगे बढ़ाते हैं जिनको आप अपने शारी जानकारियां भी देते हैं वही लोग आपको दोखा भी देते हैं और आपको नुक्षान हो जाता है इसे के शाथ हम आपको पिता दें कि दोस्तों आप कोई भी कारी करते हैं तो उसमें जल्दबाजी और उतावले से कारी करते हैं उसके कारण भी आप अपने मलजिल को प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं और आपके जिवन में खराब प्रतिती का निर्मान हो रहा है। लेकिन दोस्वम आपको बिता दे कि जो बीद गया शोब बीद गया। अब उशे पर आपको विचार करने की जरत नहीं है। उशे तो आप ठीक नहीं कर सकते। लेकिन एक बात तो सच है कि बिता वश्वम में आपको बहुत कुछ शिखा गया है। और अपने जरूर कुछ अच्छा नुभव भी किया होगा। आपने देखा है कि बुरे वक्त में किशने आपका शाद्या है। अपनों के बीच में कौन अपना है और कौन पराया है। और कौन बीच में रहकर अच्छे अच्छी बातें करते हैं और पीट पीचे कौन बुरायां करते हैं अब आपको शुवी परकार की सिख को लेने के बावजूद जियोन में आगे बढ़ने कीजरते हैं और आप आगे जानते हैं आपको केशे परिणाम देखने को मिलेंगे तो दोस्तों आप शुवी को बता दें कि आपने अच्छे बुरे वक्त में बहुत कुछ अनुबव कर लिया बहुत कुछ शिक लिया और बहुत शारी परिशानियों को जिल लिया लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि यश्मे वावधी में आपके प्रिश्यानियों कंत होगा आपको यश्वा मशुष होगा कि आपने पिछले श्मे जो भी गावाया है वो यश्मे आपको मिल रहा है दोस्तों आपका बूरा वक्त अब धिरे धिरे श्माप्त हो रहा है बेदी कि शावधनी को लेकर बाद करें तो दोस्तों सब्सक्राइब रखना चाहिए अपको जो प्रसिदि को गुरोवत के बजाएं शांती पूंट पून तरीके कि निम्टाएं तो आपके लिए ज्यादा कुछ रहेगा और इसको परां दोस्तों यश्व में आपके लिए समय होंगे आपको बता दे कि किसी के भी शाथ मिलजून कर काम करना आपके लिए मुश्किल हो सकता है दोस्तों यश्व में आप अपने विचारों पर अड़े रहन किके आपके आपके लिए समय होंगी कि दोस्तों आपकी राशर्य के लिए जुसरहुत होंगी फिस Aah पालो पर शम्रिक हो लिए दोस्तों विद्यार्तियों को केरिया शमंदिक किशी शमस्या का शमधान भी यह मिलेगा आप अपनी किसी कमजोरी पर विजय भी यह में हाशिल करने वाले हैं दोस्तों प्रंतु आलश हो अफिर ज्यादा बोज मस्ती के शमय समय को यह में वश्ट ना करें यह आपके करने का शमय होगा तो दोस्तों यह में को बिल्कुल ना गवाएं और अपने कारियों के प्रति अपने ध्यान को करें तो आपको बताते हैं कि अब आपको अपनी जुनकाल में कौन से उपायों का कौन से मंत्रों का जाप करना चाहिए ताकि यह दुख के दिन आपके खत्म हो जाए जिए दोसों आप शुभी को बता दी तो आपको बताते ही कि आखिर आपको कौन से उपाय करना चाहिए कौन से मंत्र का आपको जाप करना चाहिए ताकि दोसों जो आपके जुनकाल में परिष्यानियां पिछले कई वर्शों षे घर बना कर बैठा है थैरे धी धीर खत्म हो जाएं जै दो Sóista नियमंत्र के शारी परिष्यानियां दुक्क को बिद्ध करेंगी तो दोसों इस मंत्र को आप ध्यान से जर्व शुनेगा जो दोसों मंत्र है ओम, हनुमान, पहलवान, वर्ष बारहा का जवान हाथ में लड़ू, मुख में पान आओ आओ बाबा हनुमान नो आओ तो दुहाई महादेव, गोरा पार्वति की शब्द सांचा, पिंड कांचा, फूरो मंत्र, इश्वरो वाचा मंत्र को दोबारे से सुनेगा मंत्र है ओम, हनुमान, पहलवान, वर्ष बारहा का जवान हाथ में लड़ू, मुख में पान आओ आओ, बाबा हनुमान नो आओ, तो दुहाई महादेव, गोरा पार्वति की शब्द सांचा, पिंड कांचा, फूरो मंत्र, इश्वरो वाचा दोसों इश्व मंत्र का अनुष्ठान, मंगलवार या पिर शनिवार्ष यारम करें हनुमान जी को शिंदूर का चोला, जनेव, हडाव, लंगोट, दो लड़ू और दोवाजा चड़ावें इसके बाद परतिक मंगलवार को वयत रखें लाल वस्त्र धारन करें, तथा लाल चन्दन की मालाशे, जपादी कर्म करें शनिवार को चनेत तागुड का वित्रन करें, इस मंत्र की दश मलाएं, परति दीन जपें यह कर्म तीन महिने तक करें, शदा पवित्र रहें, हनुमान जी दर्शन देंगे उश में जो चाहे, वे शबी मांग लेना, जिवनकाल की शारी दुख कर देंगे शंकट समर्शाओं से शंकट मोचन आपको दूर रखेंगे जी दोसों, और कमेंट बॉक्स में शच्चे मन से जय हनुमान जरूर लिखेगा और शादोसों और शेदी जानकारी के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें धन्यवाद